Grammar rules में आज अपने को देखना है pronoun वाले पार्ट को। फर्स्ट पार्ट पिछले वाली क्लास में कवर किया था, अब जो बचे हुए रूल्स हैं उनको करके ये वाला पार्ट भी फिनिश कर लेंगे। सबसे पहले चलते हैं रूल नंबर ट्वेल्व पर। Rule number twelve, a pronoun should be used in the objective case in a sentence beginning with let. तो जब भी सेंटेंस कोई लेट इससे शुरुआत हो रही होगी तो उसमें जो भी pronoun रहेगा वो हमें ऑब्जेक्टिव केस में रखना है। ऐसे आ, कुछ केस हमने पिछले वाली क्लास में भी देखे थे, कब हमें सब्जेक्टिव केस यूज करना होता है, कब हमें ऑब्जेक्टिव केस यूज करना होता है। तो जब भी लेट से शुरुआत हो हमें यूज करना है ऑब्जेक्टिव केस। जैसे let him go to his office, तो यहाँ पे लेट आया, स्पेशल वर्ड है, इसके बाद जो pronoun आएगा वो ऑब्जेक्टिव केस में। तो यहाँ पे ही अगर करते तो वो सब्जेक्टिव केस होता, तो हिम यहाँ पे सही है, ये वाला सेंटेंस भी सही है, let him go to his office. अगर यहाँ पे सब्जेक्टिव केस यूज करें तो let he go to his office ना, वो अजीब सा हो जाएगा, सुनने में भी वो गलत लगेगा। उसी तरह से यहाँ पर देखें, let her submit the records in time, तो लेट आया, उसके बाद हमें ऑब्जेक्टिव केस पुट करना है, यहाँ पे हमने उसे पुट भी किया, तो ऑप्शन नंबर ये जो सेंटेंस लिखा है ये बिल्कुल सही है। तो लेट एक स्पेशल वर्ड है, और भी अलग अलग रहेंगे, जैसे बाकी के रूल्स देखते हैं तो वहाँ पे लेट, मेक और भी दो शब्द और आते हैं ना, उनसे जुड़े भी खास रूल्स हैं, तो वो सब डिफाइन करते हैं ना, गवर्न करते हैं, कह सकते हैं इस तरह से वो स्ट्रक्चर को बाइंड कर देते हैं, तो स्पेशल केस बोल सकते हैं। Rule number thirteen, while confessing a fault ना, जब भी गलती वगैरह स्वीकार करने की बात हो रही हो या कोई नेगेटिव काम हुआ हो, तब उस केस में जो सीक्वेंस रहेगा कि first person, second person, third person है, तो उन्हें हम किस सीक्वेंस में रखना पसंद करेंगे। तो इसकी अगर बात करें, ये वाला एग्जांपल देखें, I, you and he are in the wrong and will be punished. तो पनिशमेंट मिलने की बात हो रही है, यहाँ पे कुछ गलती भी उन्होंने मेंशन कर दी है। तो एक चीज तो क्लियर है कि अब यहाँ पे देखो आई, यू और ही, क्या यही सीक्वेंस रखना है या फिर सीक्वेंस अपने को चेंज करना पड़ता है। तो यहाँ पर अगर देखें I first person, you second person, he third person, तो फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और फिर थर्ड पर्सन लास्ट में आएगा। जब भी कोई गलती हो रही हो या फिर फॉल्ट जो है कोई भी हो उसका माफी मांगी जा रही हो, ऐसा कुछ भी हो ना, जब भी नेगेटिव टोन सेंटेंस में आ रही होगी तो हमें जो सीक्वेंस रखना है फर्स्ट पर्सन, फिर सेकंड पर्सन और फिर थर्ड पर्सन। तो ये हो जाता है वन, टू और थ्री। एक तो ये बन गया। एक और इसका स्ट्रक्चर चेंज होता है जब हम उसे आगे देखेंगे तो while expressing a positive idea, ऊपर था नेगेटिव आइडिया तो वहां पे वन टू थ्री फॉलो किया था। जब पॉजिटिव आइडिया होगा, प्रेज हो रहा है, बड़ाई की जा रही है, तो उसमें जो हमारा सीक्वेंस रहेगा वो किस तरह से रहेगा, यू, ही और फिर आई, मतलब सेकंड पर्सन, फिर थर्ड पर्सन, फिर फर्स्ट पर्सन। तो यहाँ पे बन जाएगा टू, थ्री और वन। तो इस सीक्वेंस का चेंज आता है नेगेटिव और पॉजिटिव टोन के हिसाब से। अगर नेगेटिव टोन है तो वन टू थ्री, अगर पॉजिटिव टोन है तो फिर टू थ्री वन। जैसे यहाँ पे यू, ही एंड आई, तो यू हो गया सेकंड पर्सन, ही हो गया थर्ड पर्सन, आई हो गया फर्स्ट पर्सन। तो you, he and I will get an award for the good work we have done. वहाँ पे गलती हो रही थी तो वहाँ पे वन टू थ्री, यहाँ पे पॉजिटिव है, अच्छा कोई अच्छी चीज हो रही है तो टू थ्री वन। तो ये हो गया सीक्वेंस। इसके और एग्जाम्पल देख लें तो you, he, I have finished the work, तुमने, उसने और मैंने ये काम कंप्लीट कर लिया है। तो यहाँ पे टू थ्री वन का स्ट्रक्चर फॉलो हुआ। फिर Ram, I and you have finished our studies. तो राम किसी का नाम होता है तो वो हम थर्ड पर्सन कैटेगरी में बात कर रहे हैं। जैसे आप और मैं अगर बात कर रहे हैं, किसी का नाम लेके बात करेंगे तो वो थर्ड पर्सन हो जाता है। तो यहाँ पे Ram, I and you have finished our studies, या फिर you, Ram and I have finished the studies, है ना। एक ही सेंटेंस है लेकिन स्ट्रक्चर चेंज किया हुआ है। यहाँ पे क्या हो रहा है, तीन एक दो, नीचे वाले में क्या हो रहा है, दो तीन एक। तो हमारा टू थ्री वन फॉलो होना चाहिए, मतलब ये वाला सही है और ये वाला गलत है। तो one two three two three one, negative है तो one two three, positive tone है तो टू थ्री वन। अब इसमें ये जो भी चल रहे थे आई, यू, ही, सब कुछ singular चल रहे थे। जब प्लूरल की बात होती है तब क्या होगा, if pronouns are in plural form the order should be one two three. अब कोई फर्क नहीं पड़ता कि पॉजिटिव है नेगेटिव है, किस तरह का टोन आ रहा है। अगर प्लूरल फॉर्म में सारे के सारे pronoun हैं तो हम हमेशा वन टू थ्री वाले ऑर्डर को ही यूज करेंगे। तो वी, यू, दे, ये सारे अपने प्लूरल फॉर्म बन गए, should get the work done. First, second, third, one two three. तो जब भी singular होगा तब वहां पे हमें ध्यान रखना है कि कब वन टू थ्री फॉलो करना है, कब टू थ्री वन फॉलो करना है। लेकिन अगर प्लूरल हो जाए तो सब में थ्रू आउट हम लोग वन टू थ्री ही फॉलो करेंगे। Rule number fifteen, after but, except, between, let, the pronoun is used in the objective case, है ना। लेट को तो हमने ऊपर भी देख लिया था। बट, एक्सेप्ट और बिटवीन, इनके बाद भी जो हमें pronoun रखना है वो ऑब्जेक्टिव केस में रखना है। तो एवरीवन लाफ्ड बट आई, इस सेंटेंस का वैसे मतलब क्या होगा? ये बट यहाँ पे क्या बता रहा है, मुझे छोड़ के ना। यहाँ पे बट ये बता देता है कि एक्सेप्ट जो भी अभी तक बा, बात हुई उसके अलावा, कि हर कोई हंसा लेकिन मुझे छोड़ के, है ना। तो बट आए, अब जनरल देखें पढ़ के तो समझ में नहीं आता, लेकिन इसकी लिखावट इसी तरह से होती है और इसका मीनिंग भी इसी तरह से निकाला जाता है कि एवरीवन लाफ्ड बट आई, हर कोई हंसा मुझे छोड़ के ना, बट I, ये एक्सेप्शन बता देता है अपने को। या फिर एवरीवन लाफ्ड बट मी, तो दो यहाँ पे केस हो गए। अब आई सही है या फिर मी सही है, तो इसको डिसाइड करना पड़ेगा अपने को रूल नंबर फिफ्टीन के हिसाब से कि यहाँ पे बट आया तो बट के बाद जो अपना pronoun आएगा वो ऑब्जेक्टिव केस का होना चाहिए। तो आई नहीं रखेंगे, यहाँ पे रखेंगे but me, everyone laughed but me, मुझे छोड़ के बाकी हर कोई हंसा।
None attended the meeting except he या फिर none attended the meeting except him, उसे छोड़ के बाकी सब लोगों ने मीटिंग अटेंड करी। यहाँ पर भी एक्सेप्ट अपना स्पेशल वर्ड है, उसके बाद यहाँ पे सब्जेक्टिव केस में आ रहा है ये, इसलिए ये गलत हो जाएगा। एक्सेप्ट के बाद हमें पॉजिटिव केस रखना है, इसलिए यहाँ पे ये सही हो जाएगा ना। बट एक्सेप्ट बिटवीन लेट, चार वर्ड है, इनके बाद हमें pronoun रखना है हमेशा ऑब्जेक्टिव केस में। Let we laugh away our sorrows या फिर let us laugh away our sorrows ना। अब ये रूल ना भी पता होता तो भी आप ये दोनों में से सेंटेंस सही बता ही देते। बट हाँ, तो लेट के बाद वी नहीं आएगा, ये गलत है, हमें ऑब्जेक्टिव केस फॉलो करना है। लेट के बाद अस आएगा, अब ये सही है। फिर this is between you and I या फिर this is between you and me, again यहाँ पे भी हम वापस रिफर करेंगे अपने बिटवीन को। बिटवीन वगैरह के बाद हमें ऑब्जेक्टिव केस रखना होता है। तो this is between you and I या फिर this is between you and me, है ना। क्लियरली यहाँ पे आई नहीं होना चाहिए, यहाँ पर हम मी को रखेंगे। तो ये बात हुई इन चार वर्ड से रिलेटेड, बट एक्सेप्ट बिटवीन और let. Rule number 16, some is used in affirmative sentences to express quantity या degree, any is used in negative या फिर interrogative sentences. इसको एग्जांपल से देखते हैं। I shall buy some apples, कि मैं कुछ सेब जो है वो खरीदूंगा, है ना। तो एक अफर्मेटिव सेंटेंस है, पॉजिटिव स्टेटमेंट है यहाँ पे। या फिर I shall not buy any apples, कि मैं कोई भी सेब नहीं खरीदना चाहूंगा, है ना। तो यहाँ पे नेगेटिव जब भी आए टोन आए तो वहां पे हम लोग any का यूज करते हैं, जब अफर्मेटिव टोन हो पॉजिटिव टोन हो तो वहां पे हम सम का प्रयोग करते हैं। फिर have you bought any apples, क्या तुमने कुछ सेब खरीदे ना। अगेन यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगा लगा हुआ है, इंटरोगेटिव सेंटेंस हो जाएगा। तो इंटरोगेटिव इंटरोगेटिव सेंटेंसेस में हमें यहाँ पे इस तरह में any का प्रयोग करना है। I shall read any book या I shall read some book ना, इन दोनों में से बताओ कौन सा सही होना चाहिए बस, क्योंकि एक, एक पॉजिटिव टोन चल रहा है कि I shall read any book या फिर I shall read some book, कि मैं कोई किताब पढ़ना चाहूंगा या मैं कोई किताब पढ़ूंगा, तो यहाँ पे any गलत हो जाएगा, सम बुक ये सही हो जाएगा कि मैं कोई किताब पढ़ूंगा, कोई भी हो, कोई भी हो सकती है, उससे कोई फर्क नहीं है, लेकिन सम बुक यहाँ पे एक अफर्मेटिव टोन में चल रहा है। यहाँ पे क्वेश्चन मार्क वाला था इसलिए यहाँ पे any सही है। I shall not buy any apples negative sentence था इसलिए यहाँ पे any सही है। I shall buy some apples affirmative sentence है, सम बता रहा है यहाँ पे कुछ क्वांटिटी को, अगेन ये वाला भी सही है। Rule number 17, when a pronoun stands for a collective noun, collective noun की जगह पे अगर हम कोई pronoun का यूज करते हैं, it must be in the singular number and in neuter gender if the collective noun is viewed as a whole. अगर कलेक्टिव नाउन है, एक ग्रुप है, तो वो पूरा ग्रुप ना तो आ, किसी जेंडर के हिसाब से हो सकता है, ना तो पूरा मेल पूरा फीमेल हो सकता है, और उसके लिए हमें कोई एक पर्टिकुलर pronoun जो भी यूज करेंगे वो singular फॉर्म में हम यूज करेंगे। तो the jury gave its verdict, the jury were divided in their opinion. अब ये जो नाउन देखा था तो वहां से भी जुड़ा हुआ सा लगेगा।
कलेक्टिव नाउन था, गेव इट्स वर्डिक्ट, एक पॉजिटिव टोन चल रहा है कि उनका जो है साझा उन्होंने एक वर्डिक्ट पेश किया। तो इट्स यहाँ पे एक तो जेंडर न्यूटर हो गया ना, मेल फीमेल है ना, जूरी में कितने मेल है कितने फीमेल अपने को नहीं पता, उससे अपने को कोई मतलब नहीं, तो यहाँ पे इट्स का प्रयोग करेंगे और ये सही हो जाएगा। ये तो पॉजिटिव सेंटेंस की बात हुई। फिर यहाँ पे the jury were divided in their opinion, ना यहाँ पे अब वर का प्रयोग क्लियरली इसलिए कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पे डिवीजन है, तो डिवीजन के लिए यहाँ पे हमें वर का प्रयोग करना पड़ेगा, है ना, सबको अलग अलग ट्रीट करना पड़ेगा, और देयर, देयर यहाँ पे हमारा मेन pronoun आ जाएगा, तो अगेन ये वाला भी सही हो जाएगा। ठीक है, तो नाउन pronoun बहुत जुड़े जुड़े से हैं, क्योंकि नाउन की जगह पर ही pronoun आता है, तो रिलेटेड तो होने ही पड़ेंगे। Rule number 18, each other is use for two person, ना ईच अदर का प्रयोग करेंगे केवल दो लोगों के लिए। तो the two brothers dislike each other, कि दोनों भाई आप, आप एक दूसरे को पसंद नहीं करते थे। Romeo and Juliet loved each other, है ना, तो यहाँ पे ईच अदर आ रहा है तो दो लोगों की बात हुई, यहाँ पे दो लोगों की बात हुई तो अगेन यहाँ पे ईच अदर आ रहा है। The two children quarrelled with each other, quarrel क्या होता है? झगड़ा करना ना, अगेन दो बच्चों की बात हुई तो यहाँ पर भी ईच अदर, तो जब भी दो की बात होगी वहां पे हम ईच अदर का प्रयोग करेंगे। जब दो से ज्यादा लोग हो जाएंगे तो वहां पे हम वन अनदर का प्रयोग करेंगे। तो good boys do not quarrel with one another, तो गुड बॉयज कितने भी हो सकते हैं, दो से ज्यादा ही होंगे ऑफकोर्स, तो वहां पे वन अनदर, एक दूसरे से अच्छे, अच्छे बच्चे आपस में एक दूसरे से नहीं लड़ते हैं। फिर all the students of the class are friendly, they like one another, है ना, ऑल द स्टूडेंट्स बहुत सारे हो गए, तो यहाँ पे ईच अदर नहीं करेंगे, यहाँ पे हम वन अनदर करेंगे। बहुत स्टीरियोटाइप सीधा सीधा इस पर तो सवाल बनता है, प्रीवियस ईयर में भी ये कई बार दिख चुका है। वन अनदर और ईच अदर, दो लोग हैं तो ईच अदर, दो से ज्यादा हैं तो one another. Rule number 19, the pronouns who, whom, whose are generally use for persons, है ना, कौन कब किस फॉर्म में यूज होता है। तो जब हु रहेगा तो वो नॉमिनेटिव केस, नॉमिनेटिव मतलब सब्जेक्टिव केस, हुम जो है वो ऑब्जेक्टिव केस, और हुज जो है वो पॉजेसिव केस। तो हु सब्जेक्टिव, हुम ऑब्जेक्टिव और हुज किसका, तो वो बताता है पोजेशन, पॉजेसिव केस, है ना। तो ये तीन चीजें हैं। एग्जाम्पल्स देखते हैं। Shikha is the student who got an award, who got an award, जिसे अवार्ड मिला, तो यहाँ पे हु किसके लिए आ रहा है, शिखा के लिए आ रहा है, तो ये अपना सब्जेक्टिव नॉमिनेटिव केस रहा। फिर they are, they are the thieves whom the police caught, ये यही वो चोर हैं जिन्हें पुलिस ने पकड़ लिया था ना। तो ये हुम किसके लिए आ रहा है अगेन, यहाँ पे थीव्स के लिए आ रहा है, यहाँ पे हम लोग यूज करेंगे उसे ऑब्जेक्टिव केस के, these are the thieves, यही वो चोर हैं जिनको पुलिस ने पकड़ लिया था ना, उन पर काम हो रहा है, इसलिए यहाँ पे ऑब्जेक्टिव केस का यूज कर रहे हैं। यहाँ पे क्या हो रहा था, शिखा को अवार्ड मिला ना, यही है जिसको अवार्ड मिला था, और यहाँ पे उनको पकड़ा गया, तो nominative case, subjective case. Whose possessive case बताता है कि हुज बुक इज दिस, है किसकी किताब है, वो पॉजेसिव केस बताता है।
This is this is the student whose certificates are lost ना, हुज, ये सर्टिफिकेट्स किसी स्टूडेंट के खोए हैं, गुम हुए हैं, तो हुज किसके सर्टिफिकेट है ना, पोजीशन बता रहा है कि ये सर्टिफिकेट्स इसके पोजीशन में थे लेकिन अब वो गुम गए। तो हु, हुम और हुज, एक सब्जेक्टिव केस, एक ऑब्जेक्टिव केस, एक possessive case. Rule number twenty, use of which. Which का प्रयोग कब करते हैं और कब नहीं करते हैं? तो फॉर इन्फेंट्स, स्मॉल एनिमल्स और ऑब्जेक्ट्स, इनके लिए हम कर सकते हैं विच का प्रयोग। तो this is the baby which was lost in the theatre, जो कि थिएटर में गुम हो गया था। तो जो छोटा बच्चा है तो इनके लिए हम विच का प्रयोग कर सकते हैं। कई बार दैट भी लिखा हुआ आ जाएगा, दैट भी परमिसिबल है। एक ही सेंटेंस को अलग अलग वर्ड्स के साथ यूज करके बनाया जा सकता है, लेकिन यहाँ पे पर्टिकुलरली विच को हम लोग देख रहे हैं। तो this is the dog which my friend bought from the US, animal है तो यहाँ पे इसके लिए हम विच का प्रयोग कर सकते हैं। Again when selection is express, जब भी हमें सिलेक्शन करना हो, सिलेक्ट करना हो चीजों में, तो which of these television sets do you want to purchase, कि इन टेलीविजन सेट्स में से कौन सा आप परचेस करना चाहोगे। तो यहाँ पे सिलेक्शन बताना है अपने को कि कौन सा मैं खरीदना चाहूंगा, तो विच का प्रयोग यहाँ पे हम करेंगे। To refer to a sentence, he was said to be drunk which was not true. अब ये विच किस चीज के बारे में बता रहा है? हाँ, कि लो, लोग कह रहे थे कि वो जो है वो पिया हुआ था, तो वो जो लोग कह रहे थे, वो जो सेंटेंस है उसको ये विच डिनोट कर रहा है कि वो जो लोग जो कह रहे थे वो सही नहीं था ना। तो ये विच यहाँ पे पूरे वो जो कथन है उसके बारे में, उसके रिप्रेजेंट कर रहा है यहाँ पे ये विच। तो सेंटेंस को, पूरे पूरे सेंटेंस को जो भी कहा गया हो, बात हुई हो, उसको हम लोग यहाँ से विच के द्वारा प्रयोग में लाते हैं। फिर यूज ऑफ that, ऊपर विच देखा, अब दैट को भी देख लेते हैं। पर्सन्स के लिए कर सकते हैं, लाइफलेस थिंग्स के लिए हम लोग इसे कर सकते हैं, स्मॉल एनिमल्स के लिए हम इसे कर सकते हैं इन singular फॉर्म और इन plural नंबर। तो अब देख रहे हो विच और that overlap हो रहा है, तो पर्सन्स के लिए कर रहे हैं तो विच भी प्रयोग कर सकते हैं, दैट भी प्रयोग कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। लाइफलेस थिंग अगर कोई है तो उसके लिए फिर हम लोग दैट का प्रयोग करना प्रीफर करते हैं। तो this is the girl that failed in the exam, ना। तो गर्ल क्या है, लिविंग है, पर्सन है, तो इसके लिए हम दैट का प्रयोग कर सकते हैं। अगर दैट का प्रयोग नहीं करें तो फिर और किसका कर सकते हैं यहाँ पे? This is the girl who who failed in the exam, वो भी करेक्ट हो जाता। This is the radio that I bought yesterday. अब रेडियो क्या है, लाइफलेस थिंग है, इसलिए यहाँ पे दैट का प्रयोग यहाँ पे हम डेफिनेटली करेंगे। तो ये भी सही है, ये भी सही है। अब दैट की जगह हम यहाँ पे हु का भी प्रयोग कर सकते हैं, सेंटेंस को अलग अलग तरीके से बना सकते हैं, उसमें अपने को कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। As a substitute for a singular noun already mention, किसी चीज को पहले से मेंशन कर दिया हो उसके लिए वापस सब्स्टिट्यूट, जैसे वहां पे विच का प्रयोग कर रहे थे पूरे सेंटेंस को डिनोट कराने के लिए। तो यहाँ पर अगर देखें, the weather of Hyderabad is far better than far better than Chennai. इस पर तो स्टैंडर्ड अपना एक एरर बनता है ना। एरर ये बनता है कि आप एक एक ही प्रॉपर्टी की चीज को उसी प्रॉपर्टी से आप कंपेयर कराना चाहोगे ना, आप, आप सेब को संतरे से कंपेयर नहीं कराते हैं। तो वही बात यहाँ पे हो गई कि बात हो रही है वेदर की, है ना, कि वहाँ का मौसम कैसा है। अगर पहले वाले सेंटेंस को देखें, the weather of Hyderabad is far better than Chennai, तो कहना ये चाह रहे हैं कि बॉस हैदराबाद का जो वेदर है वो बेटर है चेन्नई के वेदर से। लेकिन यहाँ पे ये स्टेटमेंट हो गया कंफ्यूज, एक कंफ्यूजन क्रिएट कर रहा है ये, यहाँ पे ये सही नहीं है। किस तरह से हम इसे लिख सकते हैं, the weather of Hyderabad is far better than that of Chennai. तो यहाँ पे दैट किसके लिए आ रहा है, वेदर के लिए आ रहा है। अब ये सही हो जाएगा ना। वेदर का कंपैरिजन आपने वेदर से कराया, यहाँ पे वेदर का कंपैरिजन सिटी से हो रहा था, तो वो इसलिए गलत था। Rule number 22, when comparing subjective cases, जब भी सब्जेक्टिव केसेस को हम कंपेयर कर रहे होंगे, the pronoun of subjective cases used after as या फिर देन। इसको एग्जांपल से देखना, इस पे बहुत एरर बनता है क्योंकि he is as fast as me या फिर he is as fast as I. तो बेसिकली कंपैरिजन हो रहा है, है ना, कि मैं जितना तेज हूं वो भी उतना ही तेज है, मेरे जितना ही वो तेज है। तो यहाँ पे हम कंपेयर करा रहे हैं, किसको कंपेयर करा रहे हैं, subjective case. When comparing subjective cases, he is as fast as me, ना, तो इसको हमें इससे कंपेयर कराना है, तो दोनों को हमें क्या रखना पड़ेगा यहाँ पे, सब्जेक्टिव केस में ही रखना पड़ेगा। तो he is as fast as me यहाँ पे गलत हो जाएगा, करेक्ट सेंटेंस होगा he is as fast as I. Subjective case में यहाँ पे दोनों को रखना पड़ता है ना, एज या देन, कंपैरिजन अपने को यहाँ पे दिखा रहा है। I run faster than him, अब ये बोलचाल की भाषा में हंड्रेड परसेंट ये यूज में आता है कि I run faster than him, ना, कि मैं उससे तेज दौड़ लेता हूँ। एक्चुअल सेंटेंस ही किस तरह से बनते हैं, इनको इसको ऑब्लिक सेंटेंस बोलते हैं, मतलब आगे का पार्ट एक्चुअली छुपा हुआ रहता है। पूरा सेंटेंस किस तरह से होता, I run faster than he does, ये होता कंप्लीट सेंटेंस। तो वो डज को यहाँ पे हटा दिया जाता है कि अंडरस्टूड है, इसलिए तो यहाँ पे आई को हमें कंपेयर करना है हिम से, तो हिम से तो नहीं होगा, ये तो ऑब्जेक्टिव केस है, तो ये वाला गलत है, करेक्ट होगा I run faster than he, अब ये हो जाएगा सही। ये पूरा तरह से सही किस तरह से होता, अगर पूरा सेंटेंस बनाते तो I run faster than he does, वो पूरा हो जाए। पर वहां पे एक कॉमन सेट है कि वो डज वगैरह लिखने की जरूरत नहीं होती, इतना लिख देंगे तो वो अपने आप में करेक्ट माना जाता है। पॉइंट इज कि जब भी आप कंपैरिजन करा रहे हो तो वहां पे अगर एज देन आ रहा हो वो सब्जेक्टिव केस का, फिर आप सब्जेक्टिव केस से ही कंपैरिजन करा सकते हो, सब्जेक्टिव केस का ऑब्जेक्टिव केस से कंपैरिजन आप नहीं कराओगे।